आज हम बनाएंगे जलेबी जलेबी बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे 100 ग्राम मैदा और अब इसमें हम दो चम्मस दहीं आड़ करेंगे दहीं आड़ करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लें और चुरूरत के हिसाब से इसमें पानी मिक्स करके इसे अच्छे से फैट लें अच्छे से फैटने के बाद हम इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डालेंगे बेकिंग पाउडर डालने के बाद हम इसे अच्छे से फिर से मिक्स करेंगे और इसे 3-4 गंटे के लिए छोड़ देंगे 3-4 गंटे के लिए इसे छोड़ना बहुत ज़रूरी है नहीं तो अजले भी अच्छी नहीं बनेगी 3-4 गंटे हो चुके हैं अब हम सबसे पहले चाशनी बनालेंगे हमारी चाशनी अच्छे से पकी होनी चाहिए देखिए इसमें अभी हमारी चाशनी अच्छे से पकी नहीं है अब इसमें लेर बन रही है चाशनी तयार हो चुकी है अब गैस ओफ करतेंगे अगर चाशनी अच्छे से पकी नहीं होगी तो इसमें जलेभी टिप करते हुए जलेभी थोड़ी सोफ्ट हो जाएगी मैंने गैस पे पहले ही तेल रख रख है जितने में तेल गरम हो रहा है इतने में हम बोटल में बैटर बार लेंगे अब हम इसे गॉल-गॉल गुमाते हुए जलेभी की शेप देंगे इस बात का ध्यान रखे के जलेबी थलने के लिए हम फ्लेट वाला बर्तन ही लें देखिए इसे बतलते हुँए अच्छे से करंची कर ले हाँ जलेबी करंची हो चुकी है अब हम इसे चाशनी में डिप कर देंगे और इसे हिलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे देखे जिलेबी बन चुके कितनी करंची हमारी जिलेबी बनी है थैंक यू